आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फ़ोन के Keyboard Ko Upar Niche एडजस्ट कैसे करें या फिर फ़ोन में फ्लोटिंग कीबोर्ड ऑन कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए और फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए, नीचे एडिशनल सेटिंग्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। यहाँ पे लैंग्वेजेस एंड इनपुट आएगा या फिर कीबोर्ड एंड इनपुट आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। और क्लिक करेंगे तो अब ये नीचे मैनेज कीबोर्ड आएगा, मैनेज कीबोर्ड पे क्लिक करिए। आपके फ़ोन में जी बोर्ड अगर ऑफ है तो इस पर क्लिक करिए, इसे ऑन करिए। बैक आइए, करंट कीबोर्ड पे क्लिक करिए, जी बोर्ड आएगा, जी बोर्ड सेलेक्ट करिए। तो करंट कीबोर्ड जी बोर्ड सेट होने के बाद बैक आइए। अब अपने फ़ोन में आप टाइपिंग के लिए कीबोर्ड ओपन करिए। कीबोर्ड ओपन करेंगे तो आपके फ़ोन में कीबोर्ड में इस तरीके से एक लेफ़्ट में ये वाला आइकन आएगा, तो आप यहाँ पे इस वाले आइकन पे क्लिक करिए और क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में आएगा नीचे ये फ्लोटिंग, तो आप ये फ्लोटिंग पे क्लिक करिए और फ्लोटिंग पे जैसे ही क्लिक करेंगे अब आपके फ़ोन का कीबोर्ड इस तरीके से आ गया है। अब इसे ऊपर नीचे करने के लिए नीचे कीबोर्ड में ये लाइन आएगी, इस लाइन से आप प्रेस करके ऊपर कर सकते हैं या फिर इस लाइन से आप इसे नीचे ला सकते हैं। और पहले जैसा करेंगे कीबोर्ड को तो ये इस वाले आइकन पे क्लिक करिए, फ्लोटिंग पे क्लिक करिए। अब कीबोर्ड नॉर्मल हो गया है। तो इस तरीके से फ्लोटिंग कीबोर्ड ऑन करें। वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।